हरिः ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ॐ। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीये आदिकाव्ये बालकाण्डे त्रिचत्वारिंशः सर्गः। हे श्री राम, भगवान ब्रह्मा जी के वहां से जाने के पश्चात राजा भगीरथ ने पुनः कठोर तपस्या आरंभ की। वह केवल अपने पांव के अंगूठे के अग्रभाग को भूमि पर टिकाकर खड़े हुए और एक वर्ष तक भगवान शंकर जी की उपासना में लगे रहे। एक वर्ष पूर्ण होने के बाद उमा वल्लभ भगवान पशुपति, जो सर्व लोक में वंदना प्राप्त करते हैं, प्रकट हुए और उन्होंने राजा भगीरथ से इस प्रकार कहा। भगवान शंकर ने कहा, हे नरश्रेष्ठ भगीरथ, मैं तुम पर बहुत प्रसन्न हूँ। तुम्हारा प्रिय कार्य मैं अवश्य करूँगा। मैं गिरिराज कुमारी गंगा देवी को अपने मस्तक पर धारण करूंगा। हे श्री राम, इस प्रकार से शंकर जी की स्वीकृति मिलने के पश्चात राजा हिमवान की ज्येष्ठ पुत्री गंगा जी, जिनके चरणों में सारा संसार मस्तक झुकाता है, अपना बहुत बड़ा रूप धारण करके दुस्सह वेग के साथ नीचे उतरी। इस प्रकार से गंगा अवतरण आकाश से पृथ्वी पर गंगा जी भगवान शंकर के शोभायमान मस्तक पर आ गिरी और उस समय परम दुर्धर गंगा जी ने यह सोचा।